जैमा भारती, जैंदुराष्ट, आज मैं आप सबको शंक के बारे में जानकारी देने वाला हूँ हमारे सनातन धर्म में अनेक प्रकार की पूजा पद्धतिया है और उन सभी पूजा पद्धतियों की शुरुवात और अंत शंक द्वनीश से होता है सिर्फ पूजा पद्धती नहीं, हमारे यहां पुर्वकाल में युद्ध में घोश या युद्ध का आरंब भी शंक द्वनी से ही होता था पांच जन्य नामक शंक वगवान कृष्ण ने बजाया और महा भारत के युद्ध का आरंब हुआ और ऐसे ही शंक द्वनी के साथ युद्ध की पूर्णा होती होती तो हमारी संस्कृती और हम सभी सनातनी लोग शंक से जुड़े हुए हैं ये शंख को लक्षमी का सहोधर भी मानते ये लक्षमी का भाई है और ये शंख के कई प्रकार है जैसे ये जो शंख है इसको नारायन शंख कहते है या पदमशंख भी पदमशंख ये जो शंख है ये दोनों की आकरति आप देख सकते है इसको पदमशंख कहते है और एक और श सामने हैं जो बहुत ही बड़ा है इसको काम धेनु शंख भी बोला जाता है या पांचे जन्य कोई पांचे जन्य भी कहता है खेर शंखों के नाम अलग-अलग भिन्न भिन्न हो सकते आकरती भिन्न भिन्न हो सकती है लेकिन इन शंखों से निकलने वाली जो द्वनी है ये परकार के हानिकारक बैक्टेरियों को नश्ट करने माली है। अब आप जब शंक बजाते हैं इसकी आकरती गोल होती अंदर से। शंक बाहर से कोई भी स्वरूपका हो लेकिन उसके भीतर जो आकरती बनती हैं जो इसकी रचना होती है वो गोल होती है। और हम जब शंक को फूखते हैं और हम अपनी थोड़ी सी ध्वनी इसमें डालते हैं और फिर वो ध्वनी जब शंक से गोलाकार होकर जब यहां से बाहर निकलती है तो सामने आने वाले हानिकारक जीवों को, हानिकारक विशाणूओं को, बैक्तेरियाओं को ये शंक ध्वनी नश्ट करने में कारगर होती है हमारा शास्तर कहता है कि शंक को प्रातर काल बजाना चाहिए दिन में बजाने का निशेद किया है प्रातर काल और सायंकाल में अवश्य शंक द्वनी करनी चाहिए क्योंकि प्रातर काल का समय जैसे रातरी काल आसूरी वेला समाप्त होती है और प्रातर काल जब होने वाली होती है सुर्य भगवान उदय होने वाले होते हैं उस समय अगर शंक द्वनी करते हैं तो इसका प्रभाव बहुत जादा सुप्रभाव हमारे मन मस्तिक्ष पर पड़ता है आपने देखा होगा कोई जानवर मर जाता है तो दिन में तो उसकी गंद से बदबू बहुत कम आती है लेकिन रातरी के समय में उसकी गंद चारों तरफ फैल जाती है इसका अर्थ यह हुआ कि जब सूर्य का प्रकाश धर्ती पर नहीं पड़ता तब हानिकारक बैक्टेरिया बढ़ जाते हैं और ऐसे समय प्रातर काल जब हम शंक द्वनी करते हैं तब वो हानिकारक बैक्टेरिया हमारे स्वासो स्वास के माध्यम से जो शरीर में गए वो भी नश्ट करता है और आने वाले जो हानिकारक बैक्टेरिया है वो इसकी द्वनी सुनकर समाप्त हो जाते हैं जैसे बंदुक की गोली दो प्रकार की बंदुक होती है एक तो यह ह लाइफल वगेरा आई है वो गोली जो है वो जैसे आप ट्रिगर दबाते हो तो गोल होते हुए आप पर वार प्रहार करती है तो जो सीधी मारत गोली होती है वो तो जादा अन्दर तक नहीं उतरती लेकिन जब गोल होकर वो आती है तब सबसे ज़्यादा वो असर करती है हम दिवाल पर कोई कील ठोकने का प्रयास करते हैं थोड़ी से तो वो कील हो सकता है तूट जाए और हो सकता है वो मुड जाए अंदर न जाए लेकिन जब हम ड्रील करते हैं तब ड्रील मशीन भी वो गोल गोल घूमते ह हुए जब अंदर जाती है तब वह ज्यादा उसमें छेत कर पाती है ऐसे बोरिंग वगरा भी होता है तो उसमें सीधे-सीधे ठोका नहीं जाता कड़ा नहीं किया जाता गोल गुमा गुमा कर उसकी मिट्टी बाहर निकाली जाती है पत्थर काटे जाते हैं और शुद्ध जल मन मस्तिक्ष के लिए मस्तिक्ष जन्य जितनी भी बिमारिया है यह शंख होखने से शंख बजाने से मस्तिक्ष जन्य जितनी भी बिमारिया है दूर हो जाए चैरे पर जिनको कम उमर में जुलिया पड़ रही है वो शंक बजाने का नियम ले ले जिनकी बुद्धी कम है वो शंक बजाने का नियम ले ले जो तुतला के बोलते हैं वो शंक में पानी भरे रात को और सुबह में उठकर पिये तो ये शंक तुतलाना जिसको हकलाना तुतलाने की बिमारी है यह शंक का जल पीने से वो ठीक हो जाती है बहुत-बहुत फाइदे हैं शंकों के मैं कितने-कितने गिनाओं कम है और इन शंकों की ध्वनी भी अलग-अलग निकलती है जैसे यह पदमशंक है इसको हम निकालते हैं और हमेश और हमेशा सिधा रखे और हमेशा इसमें जल भरके रखे तो थोड़ा जल भरके रखे वह जल घर पर छाटे या उस जल का पान जो तुतलाते नहीं है ऐसे लोग भी अगर शंक का जल पीते हैं तो उनको के वाणी के दोश समाप्त होते हैं और शंक फूंकने से दमे की बिमार पूरी नहीं होगी और कभी कभी जब हम सांस पूरी नहीं ले पाते तो हमारे फेफडों में दूशित वायू भर जाती है जो समय पाकर कालांतर में सड़ती है जैसे तलाप का पानी धिमे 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 बदला नहीं गया नया पानी उसमें एड नहीं हुआ तो सड़ने लगता एसे हम जब स्वास भरते हैं और पूरी सास नहीं लेते पूरी सांस बहार नहीं निकालते तो फेफडों में कुछ दूशत सास जमा रहती है जो बविश्य में कई प्रकार के रोग उद्पनने करती है जब हम शंकध्वनी करते हैं और वह सास स्पूर्ण रूप से बाहर निकल जाती है, तब हमें फेफडो के सबंदित किसी प्रकार के रोग होने की संभावना नहीं रहती, फेफडो का कैंसर होने की संभावना नहीं रहती, और फैटी लिवर वगरा जिनका हो चुका है, ठीक से प्राणायम जो नहीं कर पाते, केवल बजाए, तो उनके प्राणायम भी हो जाएंगी, तो अभी मैं आपको मेरे पास तीन प्रकार के शंख है, और तीनों शंखो की ध्वनी मैं आपको सुनाता हूं, ध्यान से आप सुनिये, यह पदमन नाम का शंख है, इसकी आवाज थोड़ी आपको पतली सुनाई देगी, अब यह जो नाराण शंख है, या इसको गदा शंख कह दो, यह बहुत उत्तम प्रकार का शंख होता है, और इसकी ध्वनी अब आप सब, इसकी आवाज भारी है, यह अकली शंख है, नकली के पानी में उसको गोल के रखते हैं, तब यह नकली शंख तूट जाता है, लेकिन जब हम इसको असली शंख जो होगा, वो नमक के पानी में तूटे गा है, और इसकी ध्वनी और इसका वजन ही आपको बता देगा कि यह असली, दिखने में बहुत सुम्दर होती है, अब इस शंख की ध्वनी सुने, यह शंख रदय में उतरने वाली ध्वनी है, इस शंख की और यह शंख अनेक प्रकार के बेक्टेरियों को मार देगा, अब यह जो शंख है, काम धेनू शंख या पांच जन्य शंख, इसकी ध्वनी सुने, तो यह जो शंख है, यह तरह तरह कैसे इसको बजा सकते हैं, और इसकी ध्वनी उसी प्रकार से निकल देगा, यह तीनों प्रकार के शंख है, यह बहुत बड़ा शंख है, और असली शंख की पहचान होना बहुत आवश्चक है, निकली शंख बजाने का कोई महत्व नहीं है, यह लक्षमी के भाई है, जैसे लक्षमी समुद्र से प्रगठ हुई, एसे शंख भी समुद्र से प्रगठ हुए है, तो श्री लक्षमी जी के भाई कहे गए शंख, और जहां भाई है वहाँ बहन दोड़ी दोड़ी चली आती है, ऐसी मान्यता है, दक्षिनावर्ती शंख होते हैं, वामावर्ती शंख होते हैं, यह हमारे पास जो भी शंख है, यह सब भामा वर्ती शंख है, दक्षिनावर्ती शंख मिलते हैं, लेकिन वो निक्रिष्ट होते हैं, अकली दक्षिनावर्ती शंख जिसको शाक्षाद लक्षमी का ही रूप माना गया, ऐसे शंख मिलना दुल्लब है, मार्केट में तो बहुत सारे लोग, आप अतिर सक्ष कित्रों में जाओ तो दर्ती पर कपड़ा विचा के वाँ धेरो शंख दक्षिनावर्ती बेचते हैं, उनकी खुद की दरिद्रता नहीं गई, हमारी क्या जाएगी, वे नकली शंख है, उनके चक्कर में न पड़े, और जो हमारे पास असली शंख मिल जाए, हम उसी का पू